नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं target with Chandra YouTube channel. मैं हूं चंद्रभान। हम लोग बात करेंगे मापन की मेजरमेंट की, और यहाँ पर जिस मापन की बात होगी वो होगा शैक्षिक मापन। शिक्षा में किस तरीके से मापन किया जाता है और मापन के क्या उद्देश्य हैं, क्या इससे फ़ायदे मिलते हैं, इसकी क्या, इसका क्या अर्थ है, क्या मतलब है और इसकी क्या परिभाषाएं हैं। तो जो शिक्षा मनोविज्ञान में इनकी परिभाषाएं दी गई हैं, इसके अर्थ को बताया गया है, उसको हम बेहतर ढंग से समझने वाले हैं। ये जो वीडियो है ये आपका टीजीटी पीजीटी एजुकेशन से जो लोग फॉर्म अप्लाई किए हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट है, जो लोग सुपर टेट देना चाहते हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट है, साथ साथ में जो बी एड डी एल एड की आदि की परीक्षाएं हैं, रीट का जो एग्ज़ाम है, उन इन सभी शिक्षा से संबंधित जो एग्ज़ाम्स हैं उन सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। ठीक है, तो बिना देरी किए हुए इसको शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने के पहले आपसे, जिन लोगों ने भी अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और साथ साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आपको हर एक वीडियो का इन जो नोटिफिकेशन है वो आपको मिलता रहे। तो आइए शुरू करते हैं। हम बात करेंगे मापन मेजरमेंट की। तो सबसे पहला जो हमारा पॉइंट होगा ये भाग एक है, भाग दो में फिर हम दूसरी चीज़ों की बात करेंगे मापन से ही रिलेटेड। भाग एक में बात करेंगे हम सबसे पहले मापन के अर्थ की। तो मापन के अर्थ के बारे में कुछ चीज़ें यहाँ पर आपको दी गई हैं, उनको हम बारी बारी से समझेंगे। जैसे कि पहला पॉइंट है, पहला पॉइंट दिया गया है कि मापन के अंतर्गत विभिन्न निरीक्षण वस्तुओं एवं घटनाओं का अंकात्मक रूप से वर्णन किया जाता है। कैसे किया जाता है? अंकात्मक रूप से वर्णन किया जाता है। और किन चीज़ों का? जिन वस्तुओं का हम निरीक्षण कर रहे होते हैं उन वस्तुओं एवं घटनाओं को। तो किसी वस्तु की मात्रा कितनी है, उस वस्तु का गुण क्या है, क्वालिटी उसमें क्या है, उसकी क्वांटिटी क्या है, इसका मापन करेंगे हम। साथ साथ में कोई घटना है उन घटनाओं का मापन करेंगे और मापन करने के पश्चात उनको हम एक अंक प्रदान करेंगे कि कितना इस घटना ये कितनी हुई, कैसी थी, और साथ साथ में वो वस्तु जिसका हम निरीक्षण कर रहे हैं वो कैसी है, कितनी मात्रा में अच्छी है। इस तरीके से जब हम मात्रा की बात करते हैं और उनको एक अंक प्रदान करते हैं तब हम ये कह सकते हैं कि हमने यहाँ पर मापन किया है। ठीक है, दूसरे पॉइंट की बात करेंगे और बेहतर तरीके से समझ में आएगा, हर एक पॉइंट में आपको बेहतर ढंग से समझ समझ में आएगा। तो दूसरा पॉइंट है कि मापन शब्द का प्रयोग सामान्यतः विद्यार्थियों के अंकीय प्रदर्शन से होता है। तो यहाँ ये बात कही जा रही है कि विद्यार्थी ने अपने एग्जाम्स में कितने नंबर वो पाया, तो ये क्या है, एक तरीके का मापन है। यहाँ पर ये बात की जा रही है, सिर्फ नंबर देने को यहाँ पर फोकस किया जा रहा है। दूसरी अगर बात करें, दूसरा तीसरा पॉइंट कहता है कि किसी वस्तु या व्यक्ति के गुणों तथा विशेषताओं को परिमाणात्मक परिमाणात्मक रूप में प्रकट करना ही मापन है। तो परिमाणात्मक का मतलब क्या हो गया, जब उनको हम संख्या दी, मात्रात्मक वही चीज हो जाती है। तो किसी वस्तु या व्यक्ति के गुणों, उनकी विशेषताओं को एक तरीके का नंबर देना ही क्या है, मापन कहलाता है। अगले पॉइंट की बात करेंगे तो मापन किसी वस्तु को मात्रा के रूप में प्रकट करने की प्रक्रिया है। तो इन चार पॉइंट से हमें इसके अर्थ के बारे में क्लियर क्लियर हुआ। और ये क्लियर क्या हुआ कि किसी वस्तु, किसी व्यक्ति या घटना को अगर हम उसकी मात्रा और गुणों के आधार पर अंक देते हैं तो ये अंक देना ही क्या है, मापन है, मेजरमेंट है। ठीक है, इतना तो आपको जरूर समझ में आया होगा। अब कुछ जो शिक्षा मनोविज्ञान के जो वैज्ञानिक हैं, मनोवैज्ञानिक हैं, उन लोगों ने मापन को अपने शब्दों में किस तरीके से परिभाषित किया है उस चीज़ की हम लोग बात करेंगे। तो जैसे पहली परिभाषा है थॉर्नडाइक के अनुसार, थॉर्नडाइक का आपने नाम सुना ही होगा। इनकी परिभाषा है कि जो कुछ भी अस्तित्व में है, जो भी हम हमें दिखाई देता है और जो चीज़ हमें जो चीज़ दिखाई देती है इसका मतलब है कि वो अस्तित्व में है और उसका अस्तित्व किसी न किसी मात्रा में होता है। अर्थात जो चीज़ें यथार्थ चीज़ें हमें दिखाई देती हैं वो किसी न किसी मात्रा में होती हैं, है ना। आप अंदाज़ा लगाइए, आप अनुमान लगाइए, कल्पना कीजिए कि आपके आसपास जो भी चीज़ें दिख रही हैं वो किसी न किसी मात्रा में है, कम है, ज़्यादा है, यही हमें देखने को मिलता है। ठीक है, तो ऐसी जितनी भी चीज़ें हैं जो अस्तित्व में है, जिनकी कोई मात्रा है, उनका मापन किया जा सकता है। तो यही क्या है, मापन है। जो चीज़ अस्तित्व में है इसका मतलब है कि उसकी मात्रा है और उसका मापन किया जा सकता है। ठीक, ये परिभाषा किसकी है, थॉर्नडाइक के अनुसार। दूसरी परिभाषा है एस एस स्टीवेंस। इनकी परिभाषा है कि मापन किन्हीं स्वीकृत नियमों के अनुसार, पहले से कुछ नियम बनाए गए हैं, स्वीकृत किए गए हैं, वस्तुओं को अंक प्रदान करने की प्रक्रिया है, अर्थात मापन का स्वरूप आंकिक है। तो सीधी सी बात यही है कि कुछ ऐसे स्वीकृत नियम हैं जो स्वीकार किए गए हैं, एक्सेप्ट किए गए हैं, उन नियमों के आधार पर अगर हम किसी को अंक देते हैं, किसी वस्तु को अंक देते हैं, किसी व्यक्ति को अंक देते हैं, तो ये अंक प्रदान करना जो है मापन है। तो मापन कैसा है, एक आंकिक प्रक्रिया है। ये किसकी परिभाषा है, एस एस स्टीवंस के अनुसार। तो याद रखिए एस एस स्टीवंस की जो मुख्य बात है वो ये है कि मापन क्या है, एक आंकिक प्रक्रिया है, अंक प्रदान करने की प्रक्रिया है। हाँ, और दूसरा पॉइंट जरूर याद रखिए इस परिभाषा का, स्वीकृत नियमों के अनुसार। दो पॉइंट इंपॉर्टेंट है इस परिभाषा में। पहला, स्वीकृत नियमों के अनुसार, ठीक, और क्या करना, अंक प्रदान करना, आंकिक स्वरूप देना, ये क्या है, यही मापन है। अगली परिभाषा है ब्रेडफील्ड तथा मोर्डोक के अनुसार। ये कहते हैं कि मापन किसी घटना के विभिन्न आयामों को प्रतीक आवंटित करने की प्रक्रिया है। कोई घटना है, ठीक, उसके विभिन्न आयामों, मतलब वो घटना कब घटी, कैसे घटी, किसके साथ घटी, कितनी मात्रा में घटी, इन सारे जो आयाम हैं, सभी जो पक्ष हैं घटना के, उन सभी को प्रतीक आवंटित करना, एक नंबर देना, एक सिंबल देना कि हाँ ये इतनी मात्रा में, ये इतने समय हुआ, ये ऐसे हुआ, ये ऐसे हुआ, उनको अंक प्रदान करना, अंक आवंटित करना क्या है, मापन है। और इस आगे लिखते हैं कि जिससे उस घटना की स्थिति का यथार्थ निर्धारण किया जा सके। तो घटना की स्थिति का यथार्थ निर्धारण कैसे हो सकता है, जब हम उनको एक नंबर प्रदान करेंगे, ठीक है। और लास्ट में फिर हम देखेंगे कि हाँ वास्तव में वो घटना कितनी महत्वपूर्ण है, क्या-क्या चीज़ें हैं, उन नंबरों के आधार पर उन्हें, उन्हें हम एक कह सकते हैं स्थिति प्रदान करेंगे। तो इनका कहने का मतलब है कि मापन क्या है? जो मापन होता है वो यथार्थ होता है। मापन कैसा होता है? यथार्थ होता है। अर्थात जो चीज़ें हमें दिख रही हैं हम उन्हीं का मापन कर सकते हैं एग्जैक्ट रूप में, और बाकी जो चीज़ें दिखती नहीं हैं उनका मापन संभव, पूरी तरह से संभव नहीं है, है ना। मापन किया जा सकता है लेकिन एकदम एग्जैक्ट मापन, वास्तविक मापन उनका नहीं किया जा सकता। जैसे मैं अगर आपसे कहूं कि आप अपनी बुद्धि का मापन करिए, है ना, बुद्धि का मापन किया जा सकता है, एग्जैक्ट नहीं किया जा सकता। यहाँ तक कि जो आईक्यू लेवल है उसको भी हम देखते हैं कि कैसे मापते हैं, 90 से 110 एग्जैक्ट नहीं मापते हैं, क्योंकि बुद्धि है, व्यक्तित्व है, रुचि है, और जो अभिक्षमताएं हैं उन, उनको हम अंक, एग्जैक्ट अंक प्रदान नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ जो मापन की बात की जा रही है, ये कहते हैं कि जब हम किसी चीज को यथार्थ रूप में अंक प्रदान करें, वो यथार्थ हो, वो एग्जैक्ट नंबर उसको हम दें, तब हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर ये मापन है। ठीक है, ये ब्रेडफील्ड तथा मोरडोक की परिभाषा है। अगली परिभाषा है ई ए मील की। ये कहते हैं कि मापन का उद्देश्य व्यक्ति को एक संतुलित व्यक्तित्व प्रदान करना है ताकि वह समाज द्वारा प्रदत्त उत्तरदायित्वों को बखूबी निभा सके। मतलब क्या है, हमारा मापन का क्या उद्देश्य है? हम एक शैक्षिक मापन की अगर बात करें तो शैक्षिक मापन में मापन करने का उद्देश्य क्या है? उद्देश्य ये है कि हम किसी बालक या व्यक्ति के गुणों और दोषों का पता लगाएँ, और जब हम पता लगा लेंगे, अंक प्रदान कर लेंगे, तभी तो हम सुधार कर सकते हैं, है ना। तो अगर हम मापन करते हैं तो मापन का उद्देश्य क्या है कि एक व्यक्ति को एक बैलेंस्ड जो पर्सनालिटी है वो हम प्रदान करें, प्रोवाइड करें, एक संतुलित व्यक्तित्व उसको दे सकें हम, ताकि वो जो समाज में उसको जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज दी गई हैं उनको बखूबी निभा सके। क्योंकि अब माता-पिता क्या करते हैं, माता-पिता यही तो करते हैं ना, अपने बच्चे की खूबियों को देखते हैं, अवलोकन करते हैं, ऑब्जर्वेशन करते हैं, उसकी जो कमियां हैं उनका ऑब्जर्वेशन करते हैं। कोई कमी का पता कैसे लगाता है? जब तक वो उनको अंक प्रदान नहीं करेगा, जब तक उनका ऑब्जर्वेशन नहीं करेगा, ऑब्जर्वेशन भी मापन का ही एक पार्ट, एक कह सकते हैं हिस्सा है, एक पार्ट है। तो हम या माता-पिता जो हैं अपने बच्चों का भी मेजरमेंट करते हैं, भले ही वो एक, अ, कह सकते हैं कि एक रजिस्टर भले ना बनाएं, ठीक है, लेकिन कहीं ना कहीं उनके दिमाग में बच्चे का जो है अवलोकन दर्ज हो जाता है, फिट हो जाता है, उनको अंक दे देते हैं कि हमारा बालक जो है इस क्षेत्र में इतना परसेंट अच्छा है, इस क्षेत्र में इतना परसेंट अच्छा है, और उसी के आधार पर फिर वो क्या करते हैं, उसको जिम्मेदारी सौंपते हैं। तो मापन एक बहुत बड़ी चीज़ है, एक बहुत बड़ी प्रक्रिया है, और जब तक हम किसी चीज़ का मापन नहीं कर सकते हैं तब तक हम उसके कम ज़्यादा अच्छा बुरा सत्य असत्य के बारे में अंदाज़ा नहीं लगा सकते। तो ये सारी जो मापन की बातें मैं कर रहा हूँ, ये कैसे मापन है? ये शैक्षिक मापन है। वैसे मापन तो अन्य चीज़ों का भी किया जाता है, सब्जियों का मापन किया जाता है, दूध का मापन किया जाता है। हम उन चीज़ों की बात नहीं कर रहे क्योंकि हमारा जो मेन फोकस है वो क्या है? एजुकेशन। तो शैक्षिक मापन की बात की जा रही है और शैक्षिक मापन करना जो है कोई सरल काम नहीं है, ये एक बहुत ही जिम्मेदार और एक बहुत ही महत्वपूर्ण और एक बहुत ही कठिन काम है, ठीक है। तो इस तरीके से परिभाषाएं हो जाती हैं। अब मापन के कार्य की बात करें तो मापन के कार्यों में तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट जो दिए गए हैं वो आपको सिर्फ याद रखना है कि वस्तु को संख्या प्रदान करना ये मापन का कार्य है, घटना को अंक प्रदान करना ये मापन का कार्य है, और नियमानुसार संख्या प्रदान करना ये भी क्या है, मापन का एक कार्य है। अब हम बात करते हैं मापन के प्रकार की, ठीक है। मापन वैसे अगर सामान्य तौर पर देखा जाए तो सिर्फ दो प्रकार का होता है, एक है गुणात्मक मापन और दूसरा है मात्रात्मक मापन। अगर हम गुणात्मक मापन अर्थात क्वालिटेटिव Measurement की बात करें तो इसमें क्या है, गुण या विशेषता की उपस्थिति या अनुपस्थिति की का हम मापन करते हैं। अर्थात किसी के अंदर कोई विशेषता या गुण कितनी, कितना है कितना नहीं, यहाँ पर हम ये देखते हैं कि उसकी उपस्थिति है या नहीं। जब हम ये देखें कि किसी के अंदर कोई क्वालिटी या किसी चीज की कमी है या नहीं है तो इसको हम गुणात्मक मापन कहते हैं, अर्थात गुणों का मापन। और जब हम मात्रात्मक मापन की बात करेंगे तो ये जो क्वालिटीज हैं वो सच में कितनी मात्रा में है, जब इस चीज का हम मात्रा का मापन करें गुणों की तो वो मात्रात्मक मापन होता है, ठीक है। वो कैसा होता है, मात्रात्मक मापन। अब मापन प्रक्रिया के मूल तत्व की बात करें कि इस पूरे Measurement प्रोसेस में मुख्य मुख्य चीजें कौन-कौन सी आती हैं सामने, तो सबसे पहली चीज तो क्या आती है, विषयी। विषय का मतलब वो जिसका मापन किया जाना है, वो विषय कोई वस्तु हो सकती है, कोई घटना हो सकती है, कोई व्यक्ति भी हो सकता है वो विषय, ठीक है। तो जिसके गुणों का हमें मापन करना है वो विषयी हो गया। इसके साथ साथ अगर प्रतीक, जिसमें एक प्रतीक हमें देते हैं, और प्रतीक किसको देते हैं, जिसमें गुणों की मात्रा अभिव्यक्ति होती हो, वो कैसा प्रतीक होगा, वो सिंबल कैसा होगा जो उसके गुण के बारे में बताता होगा। तीसरा, तीसरा जो पॉइंट है नियम या मान्यताएं। तो अब ये जो आ, मात्रा व्यक्त की गई है, मात्रा दी गई, वो किस नियम के आधार पर है। तो ये तीन चीजें जो हैं मापन में आते हैं, पहला विषयी, दूसरा प्रतीक और तीसरा नियम, ठीक, राइट। उसके बाद हम एक लास्ट बात जो है इंपॉर्टेंट कि भौतिक गुणों का मापन परोक्ष होता है। अब ये भौतिक गुण कैसे है, जैसे किसी का भार है, किसी की लंबाई है, ये क्या है, ये भौतिक गुण है। तो इन भौतिक गुणों का जो मापन होता है वो कैसा होता है, परोक्ष होता है, और ये स्थायी भी होता है। किसी का वजन है उतना तो वजन उतना ही रहेगा, क्षण में बदल नहीं जाएगा। किसी की हाइट है तो वो हाइट ऐसा नहीं है कि बदलती ही रहेगी, है ना। तो ये जो चीज़ें हैं, जो भौतिक चीज़ें हैं जो कि एक स्थायी रूप में होती हैं, इनके इनका मापन कैसा होता है, परोक्ष होता है। जबकि शैक्षिक गुणों या जिन्हें हम <clears throat> ये कह सकते हैं कि जो मनोवैज्ञानिक जो गुण होते हैं, जैसे कि बुद्धि है, व्यक्तित्व है, रुचि है, इनका अगर मापन किया जाए तो ये मापन अपरोक्ष होता है और ये अस्थायी होता है, क्योंकि हम एग्जैक्ट नंबर पर किसी व्यक्ति के पर्सनालिटी को नहीं बता सकते, एग्जैक्ट नंबर पर किसी को, किसी को रुचि की बात हम नहीं बता सकते, किसी की बुद्धि सच में कितनी है उनको हम एक बेहतर, एक एग्जैक्ट नंबर जो है हम प्रोवाइड नहीं कर सकते हैं। तो इस तरीके का मापन क्या कह, कैसा होता है, वो होता है अपरोक्ष मापन। अर्थात ये कह सकते हैं कि शैक्षिक मापन जो होता है वो अपरोक्ष होता है। ठीक है, तो I hope, मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को मापन से संबंधित ये जो कंटेंट है वो अच्छा लगा होगा। इसके बावजूद भी अगर आपको कोई समस्या है, कोई प्रॉब्लम है, तो आप कमेंट में, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें ताकि और बेहतर ढंग से आपको चीज़ें प्रोवाइड कर सकूं। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।